सुशान सेंग राजपूत की मौत के बाद सही इंडस्ट्री में आउटसाइडर और इंसाइडर की बहस लगातार छिरी हुई है वहीं लगातार चल रही इस बहस के बीच अब बॉलिवुड एक्टर गोविंदा का रियाक्शन सामने आया है यहां गोविंदा का कहना है कि फिल्म इंडस्ट्री में गुडबाजी होती है और कुछ ही लोग है जो पूरी इंडस्ट्री को रूल करते हैं इसी के साथ गोविंदा ने कहा उनके फिल्म इंडस्ट्री को अलविदा कहने और मेरी एंट्री में करीब 33 साल का फरक था जब मैं इंडस्ट्री में आया तब कई नए प्रड्यूसर और कई निर्देशक आ गए थे मुझे उनसे मिलने के लिए कई घंटों तक इंतिजार करना पड़ता था मैं जानता था कि वो मेरे साथ ऐसा व्यभार क्यों करते हैं लेकिन मैं इस सब को अपने आठ के बीच में नहीं आने देता था बता दे गोविंदा को अपने करियर की शुरुवाती दोर में ही सफलता मिल गई थी इसलेकर उन्होंने कहा कि वो जानते हैं कि अमिताब जी, राज कपूर जी और विनोट खना जी ने इस मुकाम को हासिल करने के काफी स्ट्रगल किया था उन्होंने आगे कहा, सफलता आपको कई बार कठोर बना देती है और आगे नहीं बढ़ने देती अपने आनुभाव से मैं ये कह सकता हूँ कि अगर आप शालींता से मदद मांगते हैं तो ये आपके लिए सहायक साबित होते हैं फिर्मे आर्ट से बनती हैं और लेकिन हमने इसे बिजनस बना दिया है आर्टिस भी इंसान है, प्रड़क्स नहीं, जिनमें टैलेंट हैं उन्हें स्वीकार करें तो दोस्तों आपको इस बारे में क्या है कहना हमें कमेंट करके जरूर बताएं और अगर आपको इन्यूस पसंद आई तो लाइक और शेयर करें ऐसी लेटिस अपडेट्स के लिए बने रहे हमारे साथ देलिश रानिंग न्यूस के रिपोर्ट सब्सक्राइब कीचे हमारे चैनल लेटिस्ट ओ इंट्रस्टिंग म्यूस के लिए